वैसे तो एक नियम है कि जब आप कथा करें, नालब जो कथा व्यास है, वो जब तक संकल्पित है, वो तब तक किसी को हाथ चोड़ के प्रणाम नहीं करें, ऐसा लिखा हुआ है, यह व्यास का नियम है लेकिन आप सबके बीतर बैठे वे नारायंड को या भगवती को तो हम अभी नंदन करीज सकते हैं। तो आप सबके मन में बसी, भगवती का हम अभी नंदन करते हैं और कथा में प्रविष करते हैं। बड़े विचित्र विचित्र नियम बना गया रेशी महाराज। पता नहीं क्या-क्या सोच के नियम बनाए थे। कलम ने देखा कि इस प्रकार से बगवत्ती जो है। सब की मदद करती हूँ। राजा सुरत की मदद की, वैशी की मदद की, समादी वैशी की मदद की। लब एक बात तो पक्की है कि हम किसी जाती वर्न भेद में हो। कोई और देवी देर्टा का भेद लग सकता है, इसका भेद नहीं लग सकता। मा परामबा का भेत कहीं नहीं है किसी ने हमसे एक प्रश्ण पुछा था जिसका गुरु नहों हो क्या करे त्योंकि एक कहावत है गुरु कीजिये जान के पानी पीजिये जान के सत्य भी है अब तक जानने लोग गुरु नहीं बनाना चाहिए और पानी को बिना जाने नहीं बिना चाहिए क्योंकि ये बहुत sensitive चीज है इतनी साधारण नहीं जल बहुत साधारण लगता है पर साधारण है नहीं जल का अर्थे तरलता सदेव बहता रहा तो तो स्वच्छ और जो एक जगर रुख जाए तो कुछ समय के बाद खराब होने लगता है कीड़े पढ़ने लगेंगे मिट्टी हो जाएगी कीचड़ हो जाएगा उसकी रूप परिवर्दित होने लगेंगे लेकिन बहरा है तब तक वो पवितर है ठीक उसी प्रकार आप जब तक जीवन के बहाव में तब तक बहुत अच्छा है जब तक किसी एक बात को पकड़ कर आप गाटबान के बैठ गए हो अगर की फला ने ऐसा क्यों करा तो याने आपकी बीतर का जब भावे हो रुप गया कभी भी किसी की बात की इतनी चिंता मत करना की आपकी प्रवत्ती बदल जाए दो बहुत मैजिकल वर्ड आज बताने जा रहे हो कभी विश्म परिस्तिती आ जाए जीवन में तब क्या करना बहुत से लोग ये कहते है कि मेरे साथ ही भगवान ऐसा क्यों करता है कहते हैं दुखी होकर यहाँ भी बहुत से है क्यों क्याते हैं गे लिए मेरे साथ ही इतना सब क्यों लिखा है और कोई नहीं मिला इतने संसार में तब एक शब्द है so what सही प्रयोप करना इसका शब्द बहुत खास है तो क्या so what why not me मैं क्यों नि मुझे में कुछ खास होगा तब ही भगवान ऐसा कर रहे तो अगर आपको दुख हा जाए तो ये मत सोचना कि मैं ही क्यों ये सोचना मैं मतलब आपकी इंपोर्टन्स है इसलिए आपको चुना आपकी इंपोर्टन्स नहीं होती तो आपको नहीं चुनते so what why not क्यों निवनी मैं भी तो इससे जो आपका दुख है जो कष्ट है वो हलका हो जाएगा सारी responsibility घर के आप पे आजाए business के आप पे आजाए तो बहुत से लोग ये शिकायत करते हैं कि सारी जिम्मेदारी मेरे उपर है मैं ही मिला या मैं ही मिली देरानी जेठानी को कुछ नहीं बोलते है दीदी को मम्मी को कुछ नहीं बोलते है भावी को नहीं बोलते है जिसकी जो परिस्तिती हो why not me आपको चुना है इसका मतलब आपने वो गुर्ण देखा इसलिए चुना तो उस चीज से अपना आधार लेना अपना विश्वास लेना अपना आत्मे विश्वास लेना उस चीज को गाठ बान के दुख मत बनाना क्योंकि दुख बनाने से क्या होगा औरजा कम हो जाए औरजा कम होने के पाद दुख और लगेगा किके आज का प्रसंगी कुछ ऐसा है और जाती है तो दुख ज़्यादा लगता है जैसे कोई चोट लगी हो और चोट पे चोट लग जाए तो दर्द ज्यादा होता है और स्वस्थ हो और कुछ खरोची लग जाए चोट लग जाए तो कोई बार बार doesn't matter और कोई बहुत से लोग छोटी सी बात का बड़ा इश्यो बनाते हैं कई बार तब भी बस इसको सोगोट करके छोड़ देना है तो क्या ठीक है अपना दर्म अपना करते भी करते चलो लेकिन कहां से मन से धर्म करो और बुद्धी से कर्म करो बुद्धी से कर्म अर्था आप एदे किसी को कुछ कह रहे हैं तो सिप जिवा से कहना मन से बत कहना सिप जिवा से कहना जैसे को कहते हैं नकल एक्टिंग करते हैं अभी नए अभी नए करते हैं जीवन को अभी नए के जैसा जीओ कि वे अभी आपका क्या रोल था क्या गिर्दार था ठीकि आप माँ हो आप पत्नी हो आप बेहन हो फिर आप बॉस हो आप एमपलॉई हो अभी नहीं करो उसके अंदर उतर मत चाओ उतरे तो गड़़ड़ और सहजता में रहे आपका काम आप करते चुनोगे जिसको जो सुचना है सोचे जिसको जो बोलना है बोले लेकिन आप अपने में रहोगे कि मैंने अपना काम किया क्योंकि न बोलने का डबल दोश बोलने का कम दोश कोई गलती करे और आप न जताए तो वो फिर ज़्यादा बड़ी गलती करता है तो कितना दोश लगेगा बड़ी गलती का छोटे में टोग दोगे तो वो बड़ी गलती से बच जाएंगे इसके लिए टोग देना चाहिए भला लगे या बुरा मन से मत कहना वस जबान ही हिलाना जबान से ही कहना मन से मत कहना प्रॉब्लम वहाँ होती जब आप मन से कहते मन स्वच्छ रखना कैसा जल के बहाओ जैसा नदी के जैसा उर्जावान मन हमेशा स्वच्छ रखना शणिक चीजे आती है और चली जाती है जिससे भगवान शिंकराचारी जी ने आदी शिंकराचारी जी ने वेक चुडामनी में लिख दिया तितिक्षा एक शब्द में एक शब्द में उन्होंने ये सब समझा दिया तितिक्षा में रहो तितिक्षा में अर्था जो हो रहा है उसे होने रहो उसे देखते रहो अपना धर्म करो अपना कर्म करो देखते रहो साक्षी हो और चलते चलो लिसस तितिक्षा ग्रंध का नाम है विवेक चुड़ामनी उँझे नहीं लगता इस सुन्दर ग्रंध संसार में और कोई हो भी सकता है उमारे सारे शास्त्र बहुत अच्छे है लेकिन आदिशिंक्राचारी जी का भजगविंदम के बाद पिवेक चुड़ामनी अभी तक जो मैंने ज्यादा अध्यानी अभी अध्यान तो चालू यह तकि अध्यान तो ऐसा है, जितना बढ़ो उतना कम तितिक्ष्यामे रहो ज्यादा पचड़े में मत पड़ Pose लेकिन हाँ, अपना धर्मनि बाना, जहां कहना है कहो जहां कहना है नहीं कहना है वाचे पर हो और चल दो अपना बहाव बनाए रखो बहाव बनाए रखो ने तितिक्षा ने बाहरी चीज का आपकी भीतरी मन पे प्रभाव न पड़े तो तितिक्षा में रहेगा